Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. So JKSSB JE, आप सभी को पता है कि सिविल इंजीनियर्स के लिए, मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए, दोनों के लिए ही बहुत अच्छी खासी वैकेंसी हैं। जितने भी सिविल इंजीनियर हैं उन सभी सिविल इंजीनियरिंग एस्पिरेंट के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। यहाँ पे गाइज इस पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट में जो कि ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को निकाली गई है, एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो सिक्स ऑब्लिक दो हज़ार बाईस, इस पर्टिकुलर नोटिफिकेशन में आपको ये पता चल गया था कि आठ सौ पचपन लगभग वैकेंसीज हैं। एक एक करके आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए सिविल वालों के लिए गाइज, यहाँ पे ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर बात करूं मैं तो यहाँ पे एट फिफ्टी फाइव वैकेंसीज थी, जो कि बहुत ही डिसेंट वैकेंसी है। अगर बात करूं मैकेनिकल की तो उसमें भी एक सौ नब्बे वैकेंसीज थी। अगर बात करें इनके सिलेबस की और इनका एग्जाम पैटर्न की, तो यहाँ पे ये वीडियो उन सभी एस्पिरेंट के लिए मैं लेकर आया हूँ जो कहीं ना कहीं जेकेएसएसबी के एग्जामिनेशन को दे चुके हैं या फिर देने वाले हैं इस एग्जामिनेशन को। वो सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, समझेंगे, इसका पेपर का जो पैटर्न है उसको डिकोड करने की कोशिश करते हैं गाइज, राइट। देखिए यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में आपको केवल और केवल टेक्निकल के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। एक सौ बीस मार्क्स के क्वेश्चन, एक सौ बीस मिनट का समय मिलता है आपको और एक सौ बीस क्वेश्चंस भी आते हैं। मतलब आपको हर एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट का समय अलॉट किया गया है इस एग्जामिनेशन में और एक सौ बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, राइट। अब इन एक सौ बीस क्वेश्चंस में से किन किन पोर्शन से कौन सा कौन सा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है उसको समझते हैं। देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस इसका सिलेबस। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सर्वेइंग। अगर हम बात करें सर्वेइंग की तो सर्वेइंग में कुछ टॉपिक ऐसे हैं जहां से क्वेश्चंस बार बार रिपीट होते हैं। टेन मार्क्स का इसका टोटल वेटेज रखा गया है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ सर्वेइंग, यहाँ प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एंड क्लासिफिकेशन से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। Measurement of distance and direction, यहाँ से आपको क्वेश्चंस दो से तीन question, two to three questions यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में। चेन सर्वेइंग लिखा हुआ है, कंपास सर्वेइंग एंड लेवलिंग, यहां से इस पोर्शन से गाइज कम से कम पांच क्वेश्चन दिखेंगे इस लेवलिंग तक। यहां से इस पोर्शन से, यहां से जो लिखा हूं ये, यहां से कम से कम फाइव क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। टेकोमीटर, थोडोलाइट, ट्रेवर्सिंग, ये जो बचा हुआ पोर्शन है इस पोर्शन से आपको दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो कुल मिला के इस पर्टिकुलर सर्वेइंग का वेटेज दस नंबर का हो जाता है, जिसमें आपको पता चल रहा है कि सर्वेइंग में कंपास सर्वेइंग, लेवलिंग का वेटेज अच्छा खासा आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है, राइट। अगर बात करें इसके अलावा बाकी के पोर्शन की तो उसको भी समझ लेते हैं हम लोग एक बार। देखिए यहाँ पे मैकेनिक्स एंड स्ट्रक्चरल एनालिसिस लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो टॉपिक एक एक करके मैं आपको बात करता हूं। अगर introduction, concept of rigid body, scalar and vector quantities, laws of force, movement, friction, centre of gravity, simple mechanics, ये पूरा पोर्शन जो यहां तक लिखा हुआ है ना मैकेनिक्स वाला, इस पूरे के पूरे पोर्शन से लगभग लगभग आपको तीन से चार question, three to four question यहां से आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद देखिए properties of material, bending moment, shear force, statically determinate beam, simply supported, पूरा सोम वाला पोर्शन चल रहा है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वाला, यहां से पूरा ये, तो ये जो पूरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का पोर्शन है लगभग यहां से भी ये पूरा का पूरा stress transformation, simple bending theory, flexure and shear stress, unsymmetrical bending, shear centre, ये पूरा का पूरा जो पोर्शन है ये पूरा टेन मार्क्स का कंटेनिंग होता है। टेन मार्क्स के क्वेश्चंस लगभग लगभग आपको इस पोर्शन में से देखने को मिलते हैं, इंक्लूडिंग स्लोप एंड डिफ्लेक्शन पूरा का पूरा। तो यहां से ये पंद्रह मार्क्स का होता है, जिसमें मैकेनिक्स को पांच मार्क्स और आपका सोम एंड स्ट्रक्चर का पोर्शन जो होता है वहां से आपको दस नंबर का देखने को मिलता है पोर्शन, जो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर में आपको देखने को मिले हैं, राइट। अब अगर स्टूडेंट आगे बढ़े नेक्स्ट पोर्शन की तो बात करते हैं आरसीसी। आरसीसी में देखिए ये कंक्रीट टेक्नोलॉजी वाला जो पोर्शन है ना पूरा का पूरा, जिसमें कंक्रीट टेक्नोलॉजी को हम लोग पढ़ते हैं, टेस्ट पढ़ते हैं वर्केबिलिटी वगैरह से, तो इन सबसे पूरा का पूरा कंक्रीट टेक्नोलॉजी जो होता है फाइव मार्क्स का वेटेज कंटेन करता है और रिमेनिंग जो होता है पोर्शन जो आरसीसी वाला है वो टेन मार्क्स का पोर्शन वहां से देखने को मिलता है। इसी के साथ सॉइल मैकेनिक्स अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन, यहाँ पे देखिए दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे origin of soil, fundamental definition, classification, यहां से आपको इस पोर्शन में दो से तीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं JKSSB JE के एग्जामिनेशन में। लास्ट ईयर का एग्जामिनेशन आप में से कमेंट सेक्शन में बताना कि कितने बच्चों ने दिया था, अभी जो लास्ट एग्जामिनेशन जेकेएसएसबी वाला हुआ था। इस बार नो डाउट की वैकेंसीज बहुत ज्यादा है, पिछली बार के तुलना में अगर बात करें तो लगभग फाइव टाइम्स वैकेंसी है, पांच गुना है, राइट। उसी हिसाब से यहाँ पे आपको प्रिपरेशन करोगे तो कट ऑफ में भी रिलैक्सेशन मिलेगा। ऑब्वियसली बात है कि पिछली बार की तरह नहीं जाएगी, यहाँ पे ज़्यादा बच्चों को सेलेक्ट करना है, लेकिन पढ़ाई में कमी नहीं होनी चाहिए। पिछली बार जो मेहनत करी थी उससे डबल मेहनत करनी है गाइज। और इसी के साथ साथ आपको बताऊंगा कि पेड क्लासेस में भी किस तरीके से आपको गाइड किया जाएगा। पेड क्लासेस में भी बहुत सिस्टमेटिक क्लासेस इसके लिए स्टार्ट हो रही हैं, आ चुका है बैचेस, उसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन पहले इस चीज़ को समझ लो, ठीक है, कैसे इन सब्जेक्ट को कंप्लीट कराना है वो सारी की सारी जिम्मेदारी हमारे ऊपर आप छोड़िए। बाकी आपको यूट्यूब पे क्वेश्चंस वगैरह की प्रैक्टिस भी मिलेगी। Effective stress, principal deformation of soil, consolidation, compaction, strength और शियर स्ट्रेस, ये पूरा का पूरा जो पोर्शन है ना, ये लगभग लगभग आपका छह से सात क्वेश्चन यहां से आपको देखने को मिल जाते हैं एग्जामिनेशन में, राइट। उसी तरीके से आगे बात करें फ्लूइड एंड हाइड्रोलिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइज, यहां से आपको क्वेश्चन अच्छे खासे यहां पे देखने को मिलते हैं इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में। सारे ही टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, स्पेशली मैं बोलूं कि यहाँ पे जो uniform flow, critical flow, flow GVF, gradually varied flow, specific energy concept, hydraulic jumps, ये जो पोर्शन है ना, इसमें बहुत सारा पोर्शन ओसीएफ वाला भी यहाँ पे पूछा जाता है और इसमें पूरा का पूरा जो पोर्शन है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इधर वाला।
फ्लूइड सब्जेक्ट ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, 15 मार्क्स का वेटेज है। अच्छी बात यह है कि इसमें केवल टेक्निकल के सब्जेक्ट को आपको पढ़ना होता है। इसके बाद देखिए इरिगेशन, इरिगेशन में क्या रहता है, इरिगेशन में आपको कैनल डिजाइनिंग, लेसिस कैनेडी पूरी की पूरी थ्योरी पढ़नी है। उसके बाद river training work, water logging, drainage, ground water recharge, well hydraulics, ये पूरा का पूरा देखो हेडवर्क वगैरह भी दिया हुआ है यहाँ पे। हालांकि 10 नंबर का वेटेज है। इसमें एक चीज आपको देखने को मिलती है कि यहाँ पे सर क्या हाइड्रोलॉजी के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं? नहीं, हाइड्रोलॉजी के क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। आगे बात करें अगर water supply and waste water engineering, ये भी 10 मार्क्स का आपका वेटेज है और इसमें आपको देखिए दिख जाता है conveyance of water, quality of water, most important topic. नीचे जो है sewerage system, construction of sewer, sewerage characteristic, method of disposal, ये तीनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, राइट। और लास्ट में एयर एंड नॉइज पॉल्यूशन, जैसा कि इस बार एसएससी JE के एग्जामिनेशन में देखा, यहाँ से क्वेश्चंस मिल रहे हैं, तो इसमें भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये वाला पोर्शन आपके लिए, राइट। लास्ट में देखिए हाईवे इंजीनियरिंग। अब हाईवे में क्या क्या दिया हुआ है इसको देखिए, history of development of highway and planning, ये पूरा का पूरा यूट्यूब पे एक प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और ज्योमेट्रिक डिजाइनिंग का पूरा एक वीडियो अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हो, उस वीडियो को देख सकते हो, पूरी की पूरी चीज़ें ये समझ में आ जाएंगी। बाकी ये दो डिटेल टॉपिक जो है जिसमें CBR method, subgrade preparation, WBM, WMM, bituminous macadam, ये सब सारी चीज़ें आपको पेड क्लासेस में मिल जाएंगी। मेथड ऑफ रोड कंस्ट्रक्शन, ये सारा का सारा कुछ इंपॉर्टेंट है और ये थोड़ा सा हट के है। हाईवे इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्टेशन का पोर्शन जो है बाकी एसएससी JE एग्जामिनेशन के लिए आप पढ़ते हो उससे थोड़ा सा ना यहाँ पे आपको अलग कुछ पढ़ना पड़ेगा। 10 मार्क्स का वेटेज कंटेन करता है गाइज। और लास्ट में आपको देखिए रेलवे इंजीनियरिंग अलग से दिया हुआ है और CPM and PERT. Railway engineering में आपको इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो टाइप्स ऑफ रेल, क्रीप, और उसके बाद कहीं लिखा होगा पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग, या ये रहा पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग, ये पोर्शन आपका इंपॉर्टेंट है। यहीं से आपको 5 से 7 क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं इसी पोर्शन से। तो गाइज हालांकि देखो जितने भी पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं वो तो इंपॉर्टेंट है ही, जिन पॉइंट को मैं फोकस होके बोल रहा हूँ ये पॉइंट थोड़े से इंपॉर्टेंट है, वहां से क्वेश्चंस रिलेटिवली थोड़े से ज़्यादा देखने को मिलते हैं एग्जामिनेशन में। कंस्ट्रक्शन प्लानिंग और इसमें सीपीएम एंड पर्ट में तो यहाँ पे तो पर्ट सीपीएम के डेफिनेशन डिफरेंसेस, यहाँ से क्वेश्चंस, वैल्यूएशन इसमें इंक्लूडेड है, राइट। डेप्रिसिएशन इसके मेथड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग डेफिनेशंस ये भी इंपॉर्टेंट है, चूंकि सीपीएम एंड पर्ट में ही इसको मेंशन कर दिया गया है तो यहाँ पे इसके डेफिनेशन पोर्शन से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। Method of estimation and types of estimates, ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। हालांकि एस्टिमेशन कॉस्टिंग इनको अलग से भी देना चाहिए था, लेकिन 15 मार्क्स का इसीलिए कर दिया है कि 5 मार्क्स फॉर दिस और 10 मार्क्स फॉर दिस।
तो इस तरीके से ये डिवाइड हो जाता है और यहाँ से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। ओवरऑल गाइज अगर पूरे के पूरे इस एग्जामिनेशन की बात करूं तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन सभी एस्पिरेंट के लिए जो जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं, जो JE बनने का एक सपना देखते हैं। और सही सही मायने में बात करूं तो गाइज यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी जो है सिविल वालों के लिए वो बहुत ही अच्छी खासी हैं। तो यहाँ पे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो हमारे साथ engineers adda के प्लेटफॉर्म पे जुड़ के। आपको करना क्या है, दो तरीके हैं, दो ऑप्शन है, आपको बता देता हूं। जितने भी एस्पिरेंट हैं जो रेगुलर बेसिस पे धीरे धीरे पढ़ रहे हैं या फिर एक तरह से बोल सकते हैं कि उन चीज़ों को रेगुलर बेसिस पे देखते हैं, पढ़ते हैं, जिनको क्वेश्चंस लगाने का शौक है, जिनको लगता है कि मैं सीख सकता हूं सब्जेक्ट, जिनको इंतजार था इस वैकेंसीज का, उन सभी एस्पिरेंट के लिए बोल रहा हूं कि एक डेडिकेटेड बैच है JKSSB JE civil नाम से। ये पर्टिकुलर न्यू बैच है जो कि आपका 29 तारीख, देखिए स्टार्ट डेट यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर, 29 तारीख से स्टार्ट हो रहा है ये पर्टिकुलर बैच। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं, बस केवल अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। आप अपने फ़ोन में अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन हो या फिर आईफोन हो, दोनों के लिए ही मिल जाएगा। इस ऐप को डाउनलोड करते ही उसमें आपको गेट एंड इंजीनियरिंग सेक्शन आपको दिखाई देगा। गेट एंड इंजीनियरिंग सेक्शन में जाइए, right. Gate and engineering section में गाइज आपको सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में ये JKSSC JE का ये सिलेक्शन बैच दिखाई देगा और ये कंप्लीट लाइव क्लासेस होंगी। इन लाइव क्लासेस की रिकॉर्डेड वीडियो भी ऐप में अवेलेबल रहेंगी, जितनी बार मन करे उतनी बार उन वीडियोस को देख सकते हो। छः महीने तक आपके पास ये रहेगा, अवेलेबल रहेगा। क्लासेस भले ही खत्म हो जाए उसके बाद भी आपका सिक्स मंथ के ड्यूरेशन के अंदर ये आपको वीडियोस की एक्सेस रहेगी, जितनी बार मन करे उतनी बार देख सकते हो। और डिस्काउंटेड प्राइस में, लोएस्ट प्राइस में ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे एक डिस्काउंट कूपन कोड है, इसको जरूर आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको वेबसाइट से ज्वाइन करना है तो वो भी तरीका मैं बता दे रहा हूं कि आप डायरेक्टली अड्डा 24/7 की वेबसाइट पे जा सकते हैं गाइज। जितने भी एस्पिरेंट हैं वो डायरेक्टली अपने क्रोम ब्राउजर पे जाइए और क्रोम ब्राउजर पे जाने के बाद डायरेक्टली अड्डा 24/7 सर्च कीजिए, आपको इस तरीके की वेबसाइट खुलेगी। यहाँ पे देखिए ऑल कोर्सेज दिखाई दे रहा है, ऑल कोर्सेज में गेट एंड इंजीनियरिंग एग्जाम्स दिखाई दे रहा है। गेट एंड इंजीनियरिंग एग्जाम्स पे क्लिक करने पर सिविल इंजीनियरिंग में जेकेएसएसबी यहाँ पे JE लिखा हुआ है, इस पे जैसे ही क्लिक करोगे आपको तुरंत ये बैच दिखाई दे जाएगा। और ये बैच देखिए जैसे ही आपके सामने आ रहा है, यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ पे कूपन कोड का ऑप्शन आएगा और कूपन कोड में आपको जाके क्या करना है गाइज, यहाँ पे अप्लाई करना है वाई टू नाइन थ्री। और जैसे ही वाई टू नाइन थ्री करके अप्लाई करेंगे आप तो देख सकते हैं आप लोग इस बैच की प्राइस जो हो गई कितनी हो गई, छब्बीस सौ चवालीस, देख सकते हैं टू सिक्स फोर फोर। अगर एप्लीकेशन से परचेज करेंगे तो लगभग पच्चीस सौ का पड़ जाएगा आपको ये बैच। लेकिन आपको ये है अच्छी बात इसमें कि आपको सिस्टमेटिक वे में सारी की सारी चीज़ें आपको इस पर्टिकुलर बैच में गाइज मिल जाएंगी, राइट। तो आपको बस अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है। जो भी आपको लगता है कि छोटी मोटी कमियां हैं उसको भरपाई करनी है तो वो कर सकते हैं पेड क्लासेज में, या फिर आपको लगता है कि केवल यूट्यूब से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करूंगा तो वो भी आपके पास ऑप्शन है। ठीक है गाइज, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अपनी प्रिपरेशन को अपने एग्जाम के हिसाब से स्टार्ट करें।
आज से ही शुरुआत करें और एक अच्छी शुरुआत करें और अपने सिलेक्शन को इंश्योर करें। Thank you so much everyone, bye bye and take care.